नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आप सभी का आज के मुख्य समाचार के इस वीडियो में। जी हां दोस्तों, पूरे देश में अनलॉक का समय चल रहा है। ऐसे में मोदी सरकार की तरफ से बड़ी और महत्वपूर्ण खबर अपडेट निकल कर आ रही है, जिसकी सटीक जानकारी हम आपको इस वीडियो में देंगे। बस आप इस वीडियो के साथ अंत तक बने रहिए। लेकिन उससे पहले आपसे एक छोटी सी रिक्वेस्ट है, मुझे इस वीडियो को बनाने में बहुत मेहनत लगती है, तो इस मेहनत के लिए वीडियो पर एक लाइक जरूर कीजिएगा। साथ ही वीडियो के नीचे दिए गए इस लाल बटन को दबाकर चैनल को सब्सक्राइब कीजिए और इस घंटी को भी दबाइए ताकि आपको दिन भर की बड़ी खबरों की जानकारी लगातार मिलती रहे। तो चलिए दोस्तों, एक एक करके सभी बड़ी खबरों के बारे में जान लेते हैं। तो दोस्तों, आज की पहली बड़ी खबर की अपडेट निकल कर आ रही है कि भारतीयों को फ्री मिलेगी कोरोना की दवा, जनता के लिए अड़सठ करोड़ खुराक खरीद रही है मोदी सरकार। जी हां, खबर आई है कि भारत सरकार सीरम इंस्टीट्यूट से वैक्सीन की खरीद करेगी और लोगों को मुफ्त में देगी, यानी कोरोना की दवाई लोगों को फ्री में दी जाएगी। ऐसा सरकार इसीलिए कर रही है क्योंकि इस आपदा के कारण पहले ही लोग पैसों की समस्या से जूझ रहे हैं और लोगों को ज्यादा परेशानी न उठानी पड़े, इसलिए ये टीका मुफ्त में लगाया जाएगा। वैक्सीन बनाने का काम चरम पर है। भारत सरकार ने संकेत दिया है कि ये सीरम इंस्टीट्यूट से सीधे वैक्सीन खरीदेगी। सरकार ने सीरम इंस्टीट्यूट से अगले साल जून तक अड़सठ करोड़ डोज की मांग की है। वैक्सीन सफल घोषित होने पर लोगों को राष्ट्रीय टीकाकरण कार्यक्रम के तहत मुफ्त में वैक्सीन दी जाएगी। और अगली बड़ी खबर की बात करें तो राम मंदिर के बाद अब जनसंख्या नियंत्रण कानून लाने जा रही है मोदी सरकार। जी हां, भारत में प्रतिदिन करीब सत्तर हजार और एक मिनट में औसतन इक्यावन बच्चे जन्म लेते हैं। इसमें देश की आबादी की रफ्तार समझी जा सकती है। इसीलिए मोदी सरकार जनसंख्या नियंत्रण पर काबू पाने जा रही है, क्योंकि परिवार नियोजन पर कानून बनाने के लिए केंद्र और राज्यों को अधिकृत किया गया है, लेकिन सरकार ने आज तक इस पर कानून नहीं बनाया है। संविधान समीक्षा आयोग ने दो हज़ार दो में केंद्र सरकार को सौंपी रिपोर्ट में जनसंख्या नियंत्रण पर कानून बनाने की सिफारिश की थी। इसे भी अठारह साल बीत गए हैं, लेकिन कानून नहीं बना। भारत में दुनिया की मात्र दो फीसद जमीन है, पीने योग्य पानी मात्र चार फीसद है, जबकि जनसंख्या बीस फीसद है। ऐसे में यह सवाल उठता है कि यदि भारत में जल्द ही जनसंख्या नियंत्रण का कानून नहीं बना तो बढ़ती जनसंख्या के लिए खाने और पीने की कमी हो जाएगी। इसीलिए मोदी सरकार जनसंख्या नियंत्रण कानून लाने की तैयारी कर रही है। आप इस कानून का समर्थन करते हैं या नहीं, नीचे में कमेंट करके जरूर बताइएगा। और अगली बड़ी खबर की बात करें तो गौ हत्या को लेकर सख्त नियम हुआ जारी, पकड़े जाने पर लगेगा इतना जुर्माना और होगी कड़ी से कड़ी सजा। जी हां, योगी सरकार ने गौ हत्या के खिलाफ नया और बेहद कड़ा कानून पास किया है। अब जो लोग भी गौ हत्या के आरोप में पकड़े जाएंगे वो तीन से दस साल के लिए जेल भी जाएंगे। साथ ही गौ हत्यारों की संपत्ति भी जब्त की जाएगी और दंगाइयों की तरह उनकी पहचान के पोस्टर भी लगेंगे। इस संबंध में यूपी सरकार के संसदीय कार्य मंत्री सुरेंद्र खन्ना ने बताया कि योगी सरकार ने गौवध निवारण संशोधन विधेयक दो हज़ार बीस पास किया है। इस कानून से यूपी में गौ हत्या के खिलाफ कानून और सख्त हो गया है। यूपी में अब गौकशी का अपराध गैर जमानती होगा। नए कानून में गौ हत्या पर तीन से दस साल की जेल और पांच लाख जुर्माने का प्रावधान है। इसके अलावा योगी सरकार अब गौ तस्करी से जुड़े अपराधियों के सार्वजनिक पोस्टर भी लगवाएगी। गौ तस्करी में शामिल गाड़ियों के ड्राइवर, ऑपरेटर और मालिक भी इस कानून के तहत आरोपी बनाए जा सकेंगे। और तस्करों से छुड़ाई गई गायों के भरण पोषण का एक साल का खर्चा भी आरोपियों से ही वसूला जाएगा। दोस्तों, क्या आप सरकार के इस नियम से खुश हैं? अगर हां तो हमारी गौ माता के लिए वीडियो पर एक छोटा सा लाइक तो बनता ही है। और अगली बड़ी खबर की बात करें तो सिगरेट और गुटखा खाने वाले तुरंत हो जाएं सावधान, कोरोना वायरस फैलने का सबसे ज्यादा खतरा। जी हां, भारत समेत पूरी दुनिया में कोरोना वायरस कम होने का नाम नहीं ले रहा है। भारत में तो कोरोना संक्रमितों की संख्या में दिन प्रतिदिन बढ़ोतरी हो रही है। इस बीच सिगरेट पीने और गुटखा खाने वाले के लिए बहुत ही बुरा खबर सामने आई है। एक रिपोर्ट में दावा किया गया है कि सिगरेट और गुटखे के माध्यम से कोरोना वायरस फैलने का खतरा सबसे ज्यादा रहता है। विशेषज्ञों का मानना है कि गुटखा सिगरेट का सेवन करने वालों के अलावा खैनी जैसी चीजें खाने वाले लोग कई गैर संचारी रोगों के आसानी से शिकार बनते हैं। इसका सेवन करने वालों के अलावा उनके आसपास के लोगों को भी इसका काफी खतरा होता है। डब्ल्यू एच ओ ने भी चेतावनी दी है कि तंबाकू से कमजोर हुए फेफड़ों में कोरोना वायरस का संक्रमण काफी तेजी से फैलता है। दोस्तों, आप सिगरेट या तंबाकू का सेवन करते हैं या नहीं, नीचे कॉमेंट में जरूर बताइएगा। और अगली बड़ी खबर की बात करें तो पीएम किसान सम्मान निधि स्कीम की रकम को छह हजार से बढ़ाकर चौबीस हजार करने की मांग है। जी हां, मोदी सरकार ने किसानों के लिए जितनी स्कीमें शुरू की हैं उनमें से सबसे कारगर प्रधानमंत्री किसान सम्मान निधि योजना है, क्योंकि इसमें भ्रष्टाचार की गुंजाइश नहीं है। आजादी के बाद पहली बार किसानों के अकाउंट में सीधे पैसा भेजा जा रहा है। इसके तहत खेती करने के लिए सालाना छह छह हजार रुपए दिए जा रहे हैं। इसमें से कोई अधिकारी और नेता पैसा नहीं खा पा रहा है। इसलिए अब कृषि विशेषज्ञ ये रकम और बढ़ाने की मांग कर रहे हैं ताकि अन्नदाताओं की स्थिति में सुधार आ सके। विशेषज्ञों की राय के बाद मोदी सरकार इस पर गहराई से विचार कर रही है और जल्द ही इस पर कड़ा फैसला लिया जा सकता है। और अगली बड़ी खबर की बात करें तो बाजार में बिक रहे हैं नकली सब्जियां, कहीं आप भी तो नहीं खा रहे हैं जहर। जी हां, आलू में रसायनों के प्रयोग को लेकर लगातार बहस बढ़ती चली जा रही है, लेकिन इस पर कोई ठोस कार्रवाई नहीं हो पा रही है। ऐसे में कई और चौंकाने वाले तथ्य सामने आ रहे हैं, जिनमें आलू के साथ ही लहसुन को सफेद पाउडर से चमकाने, अदरक को तेजाब से धोने, सेब व परवल को रंगने की भी खबरें सामने आ रही हैं। यानी ये तय है कि जो सब्जियां व फल आप खा रहे हैं आपके लीवर व किडनी को खराब करने के साथ ही कैंसर जैसी खतरनाक बीमारियों को जन्म दे रहे हैं, क्योंकि किसानों के सब्जी व फल बेचने के बाद बिचौलियों या खरीदारों द्वारा इस खतरनाक रसायनों के खेल को खेला जा रहा है। सब्जियों को सुंदर दिखाने के लिए लहसुन पर भी सफेद पाउडर अब लगाया जाता है ताकि वो सफेद और चमकदार दिखे। ऐसा लहसुन फायदे से अधिक नुकसान पहुंचा रहा है। यही नहीं, अदरक मंडी में बाहर तेजाब से धोई जा रही है ताकि चमक आ सके, जिसकी पहचान है कि अदरक काटने पर अंदर से कालापन नजर आता है। इसी तरह मशरूम पर भी स्प्रे किया जा रहा है ताकि वो अधिक सफेद और सुंदर दिखे। इसी तरह हर सब्जी पर किसी न किसी प्रकार का केमिकल लगाया जा रहा है, जिस पर सरकार ने भी चुप्पी साध रखी है और कोई ठोस कदम नहीं उठा रही है। और अगली बड़ी खबर की बात करें, इस उम्र के लोगों को मास्क लगाना नहीं है जरूरी, नया नियम हुआ लागू। जी हां, कोरोना महामारी के इस दौर में संक्रमण से बचने के लिए हर किसी को मास्क लगाने की सलाह दी जा रही है। ऐसे में विश्व स्वास्थ्य संगठन यानी कि डब्ल्यू एच ओ ने अब बच्चों के मास्क पहनने को लेकर गाइडलाइन जारी की है। डब्ल्यू एच ओ की नई गाइडलाइन के मुताबिक बारह साल से अधिक उम्र के बच्चों को भी वयस्कों की तरह ही मास्क पहनना चाहिए।
संयुक्त राष्ट्र की एजेंसी ने कहा है कि मास्क पहनने को लेकर दुनिया भर में जो गाइडलाइंस जारी की गई है वो बारह साल से बड़े बच्चों की भी लागू होती है। डब्ल्यू एच ओ के मुताबिक बच्चों को ऐसी जगहों पर मास्क का इस्तेमाल जरूर करना चाहिए जहां सोशल डिस्टेंसिंग का पालन न किया जा रहा हो या फिर ऐसी जगह पर कोरोना का संक्रमण तेजी से फैल रहा हो। विश्व स्वास्थ्य संगठन की ओर से साफ किया गया है कि पांच साल से कम उम्र के बच्चों में कोरोना का खतरा ना के बराबर होता है, इसलिए इस उम्र के बच्चों को मास्क पहनना जरूरी नहीं है। वहीं छह से ग्यारह साल की उम्र में बच्चों को उन जगहों पर मास्क जरूर लगाना चाहिए जहां कोरोना वायरस के संक्रमण का खतरा ज्यादा है या फिर उन जगहों पर जहां पर भीड़ काफी ज्यादा है। वैसे दोस्तों, आप मास्क लगाते हैं या नहीं, नीचे कॉमेंट करके जरूर बताइएगा। और अगली बड़ी खबर की बात करें तो अब ए टी एम से कैश निकालने के लिए चाहिए ये नंबर। एस बी आई ने करोड़ों ग्राहकों के लिए लागू किया नया नियम। जी हां, देश भर में बढ़ रहे ए टी एम फ्रॉड को देखते हुए सरकारी बैंक एस बी आई यानी कि स्टेट Bank ऑफ इंडिया ने ए टी एम से पैसे निकालने के नियम में बदलाव किया है। अब ये ग्राहकों को पैसा निकालने के लिए ओ टी पी की जरूरत पड़ेगी, यानी आप बिना ओ टी पी के पैसे विड्रॉ नहीं कर पाएंगे। Bank की इस सुविधा के तहत ग्राहक रात के आठ बजे से लेकर सुबह आठ बजे तक बिना ओ टी पी के पैसा नहीं निकाल पाएंगे। इसके अलावा दिन में आप पहले की तरह ही पैसा निकाल सकेंगे। बता दें कि अगर आप दस हजार रुपए या फिर उससे ज्यादा कैश निकालते हैं तो आपको ओ टी पी की जरूरत होगी। बिना ओ टी पी के आप दस हजार या उससे ज्यादा पैसा नहीं निकाल पाएंगे। अभी ये नियम सिर्फ एस बी आई Bank ने शुरू किया है। धीरे धीरे अन्य Bank भी ऐसा ही नियम लागू करेंगे ताकि ग्राहकों को धोखाधड़ी से बचाया जा सके। और अगली बड़ी खबर की बात करें तो मजदूरों की मदद करेगी केजरीवाल सरकार, शादी के लिए मिलेंगे इक्यावन हजार, करें रजिस्ट्रेशन। जी हां, दिल्ली की अरविंद केजरीवाल सरकार ने कोरोना की मार झेल रहे मजदूरों के लिए योजना शुरू की है। इसके तहत सरकार पंजीकरण कराने वाले मजदूरों को खुद उनकी शादी के साथ ही बेटी या बेटा की शादी के लिए आर्थिक सहयोग देगी। पंजीकृत महिला मजदूर की शादी के लिए इक्यावन हजार और पुरुष मजदूर की शादी के लिए पैंतीस हजार की सहायता राशि सरकार देगी। इसके अलावा मजदूर की बेटी की शादी के लिए इक्यावन हजार और बेटे की शादी के लिए पैंतीस हजार रुपए का आर्थिक सहयोग देगी। इसके लिए दिल्ली सरकार के निर्माण मजदूर रजिस्ट्रेशन अभियान की शुरुआत की जाएगी। मजदूर अपना पंजीकरण करा सकेंगे। दिल्ली सरकार की ओर से इसके लिए ऑनलाइन पंजीकरण की सुविधा उपलब्ध कराई जाएगी। और अगली बड़ी खबर की बात करें तो ऑनलाइन मंगाया सत्रह हजार रुपए का मोबाइल, डिब्बे में निकले बर्तन धोने वाले साबुन। जी हां, आगरा के थाना शाहगंज क्षेत्र के एक व्यापारी ने ऑनलाइन शॉपिंग साइट से सत्रह हजार रुपए का मोबाइल मंगवाया, मगर मोबाइल डिलीवरी हुआ तो डिब्बे में बर्तन धोने के तीन साबुन निकले हैं। व्यापारी ने बताया कि उन्होंने डिलीवरी बॉय के सामने ही मोबाइल का डिब्बा खोला, डिब्बे में बर्तन धोने के तीन साबुन निकले हैं। उन्होंने युवक को पकड़ लिया और उससे रकम वापस करने को कहा। युवक का कहना था कि वो डिलीवरी बॉय है, उसे नहीं पता था कि डिब्बे में क्या है, मगर व्यापारी ने उसे पुलिस के हवाले कर दिया। इसके बाद कुरियर कंपनी के मैनेजर से शिकायत की, लेकिन रकम नहीं लौटाई गई। ऑनलाइन शॉपिंग करने वाले लोग पहले भी कई बार इसी तरह की धोखाधड़ी का शिकार हो चुके हैं। दोस्तों, आप भी ऑनलाइन शॉपिंग करते समय सावधानी जरूर बरतें।
और अगली बड़ी खबर की बात करें तो तीसरी बार बढ़ी ड्राइविंग लाइसेंस, आर सी और परमिट की वैलिडिटी, जाने क्या है नई तारीख। जी हां, कोरोना वायरस महामारी को ध्यान में रखते हुए सरकार ने वाहन चालकों को बड़ी राहत दी है। सरकार ने कोरोना वायरस और लॉकडाउन के मद्देनजर ड्राइविंग लाइसेंस और वाहन के दस्तावेजों की वैधता को बढ़ाकर इकतीस दिसंबर तक कर दिया है। सरकार के इस नियम के अनुसार जिन दस्तावेजों की वैधता बीते एक फरवरी तक समाप्त हो गई है, अब उन्हें इकतीस दिसंबर तक के लिए वैध माना जाएगा। केंद्र सरकार ने ड्राइविंग लाइसेंस, लर्निंग लाइसेंस, गाड़ियों की परमिट और रजिस्ट्रेशन की वैधता आदि को इकतीस दिसंबर तक बढ़ा दिया है। इन सभी डॉक्यूमेंट्स की वैधता लॉकडाउन की वजह से तीसरी बार बढ़ाई गई है, जिससे आम जनता को बड़ी राहत मिली है।
दोस्तों, आज की खबरों में बस इतना ही। इसी तरह हर रोज काम की खबरें जानने के लिए आप हमेशा हमारे साथ जुड़े रहें। हमारे साथ जुड़ने के लिए वीडियो के नीचे दिए गए इस लाल बटन को दबाइए और साथ ही इस घंटी को भी दबाइए ताकि आपको हर खबर की सटीक जानकारी मिल सके। जय हिंद, धन्यवाद।